Good afternoon. Hardness of water के चैप्टर में अब हमारा जो नेक्स्ट वीडियो होगा, वो होगा Reverse Osmosis पर। Reverse Osmosis एक ऐसा प्रोसेस है जिससे हम फिल्टर्ड पानी, फिल्टर्ड वाटर यूज करते हैं और ये आजकल हमारी डोमेस्टिक लाइफ में, हमारे घर घर में इस तरीके के RO फिल्टर्स का इस्तेमाल हो रहा है। तो हमें अब ये जानना है कि ये RO फिल्टर्स जो हैं ये अपना काम करते कैसे हैं और हार्डनेस से इनका क्या संबंध है। तो देखिए, इसमें बेसिकली रिमूवल ऑफ हार्डनेस नहीं है, इसमें बेसिकली उन सारे सॉल्ट्स का फिल्ट्रेशन होगा जो हार्डनेस कॉज करते हैं या जो किसी भी तरीके से हमारी बॉडी को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं इस टॉपिक पर और सबसे पहले हम यहाँ ये देखना चाहेंगे कि आखिर ये जो Reverse Osmosis का प्रोसेस है ये फंक्शन करता कैसे है। तो अब यहाँ पर हमें ये देखना होगा कि ये जो difference between osmosis and Reverse Osmosis ये कैसे अपना काम कर रहा है। देखिए, ऑस्मोसिस क्या होता है, सबसे पहले हमें ये जानना है। ऑस्मोसिस के प्रोसेस से आप सब लोग भली भली भांति परिचित हैं। आपने पहले भी पढ़ा हुआ है कि ऑस्मोसिस होता क्या है। मैं फिर से एक बार रिवाइज करा देती हूँ। ऑस्मोसिस होता है मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स, यहाँ ध्यान से देखें, movement of solvent molecules from their region of higher concentration to their region of lower concentration through a semi permeable membrane. मतलब सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स का, सॉल्वेंट कोई भी हो सकता है, हम ज्यादातर वाटर यानी पानी के बारे में पढ़ते हैं, लेकिन सॉल्वेंट यहाँ कोई भी हो सकता है। तो सॉल्वेंट मॉलिक्यूल का मूवमेंट उनके अपने हायर कंसंट्रेशन से उनके अपने लोअर कंसंट्रेशन की तरफ। आप यहाँ ध्यान दें, देयर वर्ड जो है इसको बोल्ड किया है। यहाँ पर देयर वर्ड का काफी सिग्निफिकेंस है, चाहे वो ऑस्मोसिस हो चाहे वो Reverse Osmosis हो, सब जगह पर देयर वर्ड का सिग्निफिकेंस है। क्यों? क्योंकि वो अपने हायर कंसंट्रेशन से अपने लोअर कंसंट्रेशन की तरफ मूव करते हैं। तो वो कोई भी पार्टिकल हो, ऑस्मोसिस में वो हमेशा अपने हायर कंसंट्रेशन से अपने लोअर कंसंट्रेशन की तरफ मूव करता है। कोई भी, कोई भी मॉलिक्यूल वो अपने हायर कंसंट्रेशन से अपने लोअर कंसंट्रेशन की तरफ मूव करता है। जरूरी नहीं कि वो पानी ही हो, मगर यहाँ पर हम बात पानी की कर रहे हैं क्योंकि हमें पढ़ना Reverse Osmosis है जो पानी से जुड़ा हुआ है।
तो ऑस्मोसिस एक वो प्रोसेस है जहाँ पर पानी का मूवमेंट अपने हायर कॉन्सेंट्रेशन से अपने लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ होता है। ये एक नेचुरल फिनोमिना है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से होता है। सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन कोई भी एनिमल या प्लांट मेम्ब्रेन हो सकता है। और आ, इसमें ये होता है कि आराम से आप यहाँ दोनों डायग्राम्स में ध्यान से देखें, ऑस्मोसिस में ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है, ये वाटर है, ये पानी है, प्योर पानी, यहाँ पर इसका कंसंट्रेशन ज्यादा मात्रा में है, और ये एक सोल्यूशन है। सोल्यूशन मतलब इसमें सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट है, मतलब इसके अंदर पानी का कंसंट्रेशन कम है, यहाँ प्योर पानी से यहाँ पे कंसंट्रेशन कम है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सॉल्ट पड़ा हुआ है। तो यहाँ पर अगर कंसंट्रेशन कम है क्योंकि यहाँ पे सॉल्ट पड़ा हुआ है, और यहाँ पानी का कंसंट्रेशन ज्यादा है क्योंकि यहाँ कोई सॉल्ट नहीं है और यहाँ पर पानी आपका प्योर पानी है। तो ये प्योर पानी आसानी से अपने हायर कंसंट्रेशन से अपने लोअर कंसंट्रेशन मतलब सोल्यूशन की तरफ आसानी से मूव कर जाता है, मूव कर जाता है, बह जाता है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू। ठीक है, ये प्रोसेस कहलाता है ऑस्मोसिस। और ये प्रोसेस नेचुरल प्रोसेस है। नेचुरल होने के अलावा इस मूवमेंट से इसमें एक ऑस्मोटिक प्रेशर डेवलप होता है। तो ये जो ऑस्मोटिक प्रेशर होता है, इसी प्रेशर का इस्तेमाल हम करते हैं Reverse Osmosis में। कैसे करते हैं देखिए, जब इस ऑस्मोटिक प्रेशर के से अधिक प्रेशर, अधिक हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर हम अप्लाई करते हैं उल्टे डायरेक्शन में, रिवर्स डायरेक्शन में, मतलब कहाँ से हम लो कंसंट्रेशन, जहाँ पर पानी का कंसंट्रेशन कम है उस तरफ लगाते हैं प्रेशर, हम रिवर्स डायरेक्शन में लगा रहे हैं। यहाँ देखिए ऑस्मोटिक प्रेशर जो डेवलप हो रहा है वो जहाँ पर पानी का कंसंट्रेशन, प्योर वाटर कंसंट्रेशन ज्यादा है वहाँ पर हो रहा है। और ऑस्मोटिक, Reverse Osmotic प्रेशर यानी कि जो ज्यादा हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर अप्लाई कर रहे हैं हम Reverse Osmosis के होने के लिए, ये प्रेशर हम सोल्यूशन की दिशा में लगा रहे हैं, सॉल्वेंट की दिशा में नहीं लगा रहे हैं, प्योर वाटर की दिशा में हम नहीं लगा रहे हैं। मतलब एक Reverse Osmotic प्रेशर और रिवर्स हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर अगर हम अप्लाई करें from the region of low concentration, जहाँ पर पानी का कंसंट्रेशन लो हो और ये पानी forcefully, forcefully semi permeable membrane से प्योर पानी की तरफ जाए, तो इसे हम Reverse Osmosis कहते हैं।
मतलब यहाँ पर एक हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर हमने क्रिएट किया रिवर्स डायरेक्शन में, जहाँ पानी का कंसंट्रेशन कम है, यानी कि सोल्यूशन की तरफ, तो ये पानी फोर्सफुली जाता है प्योर वाटर की तरफ और सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू, और सारी की सारी इम्प्योरिटीज को पीछे छोड़ जाता है या सॉल्यूट पार्टिकल्स को पीछे छोड़ जाता है। इस प्रोसेस को हम Reverse Osmosis कहते हैं। आप यहाँ पढ़ सकते हैं, when a reverse hydrostatic pressure greater than osmotic pressure is applied, then movement of water or solvent molecule is reversed from their region, from their region of low concentration, मतलब अपने लो कंसंट्रेशन के रीजन से अपने हाई कंसंट्रेशन रीजन की तरफ जा रहे हैं। हाई कंसंट्रेशन इनका कहाँ है? जहाँ सिर्फ प्योर पानी है और कोई भी सॉल्यूट पार्टिकल्स नहीं है। इसको दूसरी तरह से समझाया गया है इस डायग्राम में। ध्यान से देखें, ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन दिख रहा है। यहाँ पर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर रिवर्स दिशा में यानी कि सॉल्यूशन की दिशा में लगाया गया। ये कंटेमिनेंट्स हैं या हम कह सकते हैं अलग-अलग प्रकार के सॉल्ट्स हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, मिनरल्स हैं, जो पानी में पीछे छूट जाते हैं और सिर्फ पानी पास होकर के प्योर वाटर की तरफ चला जाता है और हमें यहाँ पर फ्रेश वाटर मिलता है। ये टेक्नोलॉजी अप्लाई करी जाती है आजकल के आरओ में। कैसे की जाती है? आपने जो बॉक्स जैसी मशीन आरओ की देखी है वो अंदर से कैसी होती है? कुछ ऐसी होती है। यहाँ आप ध्यान से देखें, ये मशीन इस तरह के लंबे बॉक्स में होती है, बीच में यहाँ पर इसमें एक फिल्टर लगा होता है। वो फिल्टर कुछ इस तरीके का दिखने में होता है, आरओ मेम्ब्रेन, जिसमें कि सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन को रोल अप कर देते हैं, रोल अप कर देते हैं। और यहाँ पर ऊपर क्या है? हाई कॉन्टेमिनेंट कंसंट्रेशन, मतलब ऊपर की तरफ वो वाटर है, वो सोल्यूशन है पानी का जिसमें मिनरल्स हैं, सॉल्ट्स हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, जिन्हें आपको फिल्टर करके प्योर पानी चाहिए। तो यहाँ पर रिवर्स दिशा में हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर लगाते हैं, जिससे कि, अ, जिससे कि सॉल्ट जो है वो पीछे छूट जाता है, सॉरी, जिससे कि सॉल्ट जो है वो पीछे छूट जाता है और पीछे छूट जाने के कारण यहाँ पर इकट्ठा हो जाता है सॉल्ट और प्योर वाटर हमको यहाँ पर मिलता है। तो धीरे-धीरे क्या होता है कि ये सारे सॉल्ट जब धीरे-धीरे जमा होते हैं तो एक समय के बाद ये फिल्टर्स खराब होने लगते हैं और हमें इसीलिए हर थोड़े समय के बाद आरओ का फिल्टर चेंज करवाना पड़ जाता है। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी अच्छी तरीके से। Thank you.